दोस्तों, बैंक में अकाउंट खुलवाना हो, ज़मीन की रजिस्ट्री कराना हो, बैंक से लोन लेना हो या फिर फर्म रजिस्टर कराना हो या फिर पैसे के इन्वेस्टमेंट से जुड़ा कोई भी मामला हो, पैन कार्ड एक महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट होता है। जब आपको पैन कार्ड की आवश्यकता होती है तो आप किसी CSC या पैन कार्ड अफिलिएटेड सेंटर्स पर जाते हैं और वहां आपसे 200 रुपये से लेकर के 250 रुपये तक की डिमांड की जाती है और 15 दिन का समय भी लगता है। इसलिए सरकार द्वारा लोगों की परेशानियों को समझते हुए घर बैठे ऑनलाइन फ्री में डिजिटल पैन कार्ड देने की सुविधा प्रारंभ की गई है। इसलिए दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको घर बैठे mobile से फ्री में डिजिटल पैन कार्ड बनाने की कंप्लीट प्रोसेस बताएंगे, जिससे कि आप mobile से मात्र 10 मिनट में अपना नया पैन कार्ड बनाकर जहां आवश्यकता हो वहां दे सकते हैं। ऐसी ही यूजफुल वीडियोज़ को पाने के लिए जल्दी से वीडियो को लाइक और हमारे channel judicial and all India bar exams को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, पैन कार्ड बनाने के लिए आपके पास आधार कार्ड और आधार कार्ड से जुड़ा mobile नंबर होना चाहिए। mobile नंबर चालू होना चाहिए जिससे कि उस पर OTP आ सके। उसके बाद सबसे पहले आपको अपने mobile में जो सर्च इंजन है गूगल, उस पर income tax India efiling.gov.in, जैसा कि आपको स्क्रीन पर भी दिखाया जा रहा है, वहाँ उसे सर्च कर सकते हैं। तो आप देखें सर्च में इनकम टैक्स की ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगी और उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप ऑफिशियल वेबसाइट लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो इनकम टैक्स ऑफिस की ऑफिशियल वेबसाइट है वो ओपन हो जाएगी। और उस ऑफिशियल वेबसाइट में आप देखेंगे कि क्विक लिंक्स में सबसे पहले नंबर पे आ रहा है इंस्टेंट पैन थ्रू आधार। तो जहाँ पे आ रहा है इंस्टेंट पैन थ्रू आधार, वहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही आप उस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा जो आपको स्क्रीन पर दिखाया जा रहा है। और इस इंटरफेस में देखें नीचे दो ऑप्शन आ रहे हैं, गेट न्यू पैन और दूसरा आ रहा है check status oblique download PAN. तो देखें आपको नया पैन कार्ड बनाना है, इसलिए आपको गेट न्यू पैन पे क्लिक करना होगा। अब गेट न्यू पैन पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने नया इंटरफेस आ जाएगा। इस इंटरफेस में आपको अपने आधार की डिटेल्स देनी होगी। तो सबसे ऊपर देखें ऑप्शन क्या आ रहा है, please enter your Aadhaar number for PAN allotment. तो जिसका भी आपको पैन कार्ड बनाना है या बनवाना है उसका यहाँ पे आधार नंबर डालेंगे और उसके बाद नीचे कैप्चा कोड है, इसे फिल करके I confirm that generate OTP पे क्लिक करेंगे। और जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके रजिस्टर्ड mobile नंबर पर एक OTP आएगा और उस OTP को डालने के बाद आप चाहें तो अपने आधार डिटेल्स को वैलिडेट कर सकते हैं, चेक कर लें जो भी डिटेल्स हैं। तो अगला ऑप्शन उसी का होगा, उसमें जिस नाम से आपका पैन कार्ड बनना है और जिससे आधार है उसमें कोई डिसमैचिंग तो नहीं है।
वो हो जाएगा। और जैसे ही आप उसको ओके क्लिक करेंगे तो आपके पास गेट पैन का ऑप्शन आएगा और आप सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपको पैन जनरेट हो जाएगा। पैन जनरेट होने पे आपको कैसे मिलेगा, तो आपको फिर से बैक जाना होगा और वहाँ पे डाउनलोड पैन पे क्लिक करना होगा। और डाउनलोड पैन पे आप जब क्लिक करेंगे तो आधार डिटेल्स देने के बाद आपका जो डिजिटल पैन कार्ड है वो आपको डाउनलोड होकर के मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, इस प्रकार से आप फ्री में पैन कार्ड प्राप्त कर सकते हैं। और अगर आप कार्ड प्राप्त करना चाहते हैं फिजिकल वाला, तो उसके लिए आपको 50 रुपये पे करने होंगे, वो भी आप ऑनलाइन पे कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारे द्वारा दी गई जानकारी कैसी लगी ज़रूर बताएं। बहुत बहुत धन्यवाद।